आपको बता दें कि समिति के जो तमाम सदस्य हैं, अध्यक्ष हैं, वो संसद भवन परिसर में पहुंच गए हैं। अब से कुछ ही देर में ये बैठक शुरू होने जा रही है। तृणमूल कांग्रेस की सांसद महुआ मोइत्रा आज आचार समिति के सामने पेश हो रही हैं। महुआ मोइत्रा इसके लिए संसद भवन पहुंच चुकी हैं। उनसे पैसे लेकर सवाल पूछने के आरोप में आचार समिति की ओर से पूछताछ की जाएगी। अब तक मिले सबूतों और दस्तावेजों के आधार पर उनसे पूछताछ होगी। सूत्रों के हवाले से खबर मिली है कि अब तक गृह मंत्रालय, आईटी मंत्रालय और विदेश मंत्रालय ने कमेटी को अपनी ओर से जो भी जानकारियां मांगी गई थी उन पर जवाब भेज दिया है। सूत्रों के मुताबिक महुआ मोइत्रा पहले अपना बयान दर्ज कराएंगी और उसके बाद उनसे सवाल जवाब किए जाएंगे। इस बीच कल महुआ मोइत्रा ने आचार समिति के अध्यक्ष विनोद सोनकर को चिट्ठी लिखकर कई सवाल उठाए। उन्होंने पूछा कि क्या इस तरह के मामलों को देखने का अधिकार आचार समिति के पास है भी या नहीं। उन्होंने कहा कि संसदीय समितियों को आपराधिक मामले जांचने का अधिकार नहीं है। महुआ मोइत्रा ने jai anant dehadrai और Darshan Hiranandani को समिति के सामने फिर से बुलाए जाने और उन्हें उनका क्रॉस एग्जामिनेशन करने का मौका देने की मांग भी की है। और हमारे सहयोगी Prashant हमारे साथ जुड़ गए हैं, इस वक्त संसद भवन में मौजूद हैं। Prashant, कब तक ये कार्रवाई शुरू होगी और क्या-क्या आज होने की संभावना है?
देखिए अखिलेश, महुआ मोइत्रा जिनको आज बुलाया गया है कमेटी के सामने, वो अब से कुछ देर पहले संसद भवन पहुंच चुकी हैं। और जब हम आपसे बात कर रहे हैं, चूंकि ये मीटिंग 11 बजे शुरू होने वाली थी, तो हम एज्यूम कर सकते हैं कि मीटिंग शुरू हो गई होगी, क्योंकि कमेटी के भी तमाम सदस्य पहुंच गए थे। तो 11 बजे से ये मीटिंग शुरू होनी थी। महुआ मोइत्रा भी पहुंच चुकी हैं, लिहाजा आपसे बैठक या तो शुरू हो गई होगी या शुरू होने वाली होगी। आज की जो बुला, बैठक बुलाई गई है वो मूल रूप से महुआ मोइत्रा से जो उनका पक्ष है वो जानना चाहती है कमेटी, क्योंकि उन्हीं पर आरोप लगे हैं। और चूंकि आप जानते हैं 26 अक्टूबर को nishikant dubey और जयानंद देहाद्राई जो दो मुख्य शिकायतकर्ता हैं इस मामले में, उनसे कमेटी पूछताछ कर चुकी है, उनका पक्ष जान चुकी है। तो आज mahua moitra से उनका पक्ष जाना जाएगा, उनका बयान लिया जाएगा और उसके बाद जो कमेटी के पास जितने भी अब तक साक्ष्य, सबूत, दस्तावेज जो भी मौजूद हैं, गृह मंत्रालय, आईटी मंत्रालय और विदेश मंत्रालय से जो जवाब भी आया है वो भी सारे तथ्य उनके पास मौजूद हैं। उसके आधार पर कमेटी के सदस्य उनसे क्रॉस एग्जामिन करेंगे, उनसे सवाल जवाब होगा और फिर आगे तय होगा कि आगे इस पर कमेटी कैसे आगे बढ़ेगी। वो सब इस बात पर निर्भर करेगा कि mahua moitra का जवाब किस तरह का होता है, mahua moitra जो कमेटी के सवाल होते हैं उसका कैसा जवाब देती हैं, और फिर अगर ज़रूरत पड़ेगी तो क्या किसी और को भी आगे समन करना है, क्या Darshan Hiranandani को भी कमेटी बुलाएगी। इन सब बातों का फैसला आज जो अभी बैठक होगी उसके बाद लिया जाएगा। लेकिन आज जो मुख्य तौर पे दो तीन सवाल पूछे जाएंगे जिसकी जानकारी हमें मिली है अखिलेश, वो ये है कि पहला ही सवाल कमेटी के सदस्य महुआ मोइत्रा से ये पूछेंगे संभवतः कि Darshan Hiranandani को जो जो खुद उन्होंने स्वीकार किया है कई टेलीविज़न इंटरव्यू और अखबार को दिए इंटरव्यू में कि उन्होंने अपना लॉगिन पासवर्ड दिया है। अब कमेटी खुद जिसको बोलते हैं हॉर्सेज माउथ से, उनसे वो सुनना चाहेंगी कि क्या उन्होंने अपना लॉगिन जो क्रेडेंशियल है, यूज़र आईडी और पासवर्ड, वो Darshan Hiranandani को दिया था या नहीं। अगर दिया था तो क्या ये उचित है, ये सवाल भी पूछा जाएगा। दूसरा, वो Darshan Hiranandani को कैसे जानती हैं, कब से जानती हैं, किस तरह से उनकी मुलाकात हुई और फिर जो आरोप लगाए गए हैं Darshan Hiranandani के हलफनामे में भी जो बातें कही गई हैं उनके बारे में उनसे सवाल पूछे जाएंगे। तो कुछ बड़े महत्वपूर्ण सवाल, तीखे सवाल उनसे पूछे जाएंगे और वो किस तरह का जवाब देती हैं, कमेटी को अपने जवाब से संतुष्ट कर पाती हैं कि नहीं, इसी पर निर्भर करेगा कि आगे फिर कमेटी इस मामले पर कैसे आगे बढ़ती है।
Prashant, दूसरी बात यह कि जो बात महुआ मोइत्रा ने कल कही, उन्होंने कहा कि उन्हें यह मौका दिया जाए कि जो गवाह हैं, चाहे jai anant dehadrai हो, चाहे Darshan Hiranandani हो, इनका क्रॉस एग्जामिनेशन करने की अनुमति समिति उन्हें दे। क्या इस पर भी विचार हो सकता है? और पिछली बार हमने देखा था Prashant की जो तौर तरीका है, किस तरह से सवाल पूछे जाएं, क्या सवाल पूछे जाएं, इसे लेकर समिति में एक राय नहीं थी और बीच में जो है मतदान भी कराना पड़ा था।
बिल्कुल बिल्कुल। देखिए अखिलेश, लेकिन कल जब ये पत्र लिखा महुआ मोइत्रा ने विनोद सोनकर को और जिसमें ये मांग रखी उन्होंने अपनी, इसके बाद मैंने कुछ कमेटी के भी सदस्यों से बात की और कुछ जो जानकार हैं संसदीय प्रणाली के, आप भी इतने दिन से इतने दिनों से संसद कवर करते रहे अखिलेश, पर ऐसी परिपाटी नहीं रही है। उनका कहना है कि किसी संसदीय समिति में इस तरह से दो गवाहों को या जो आरोपी है और जो गवाह है या शिकायत करता है उसको एक दूसरे के सामने बिठाकर इस तरह से क्रॉस एग्जामिनेशन करने का मौका दिया जाए। जो जांच एजेंसियां होती हैं, सीबीआई है, ईडी है या अन्य जो जांच एजेंसियां हैं, वहां पर इस तरह की परिपाटी रही। हम देखते हैं कि किस तरह से दो गवाहों को या आरोपी गवाहों को आमने सामने बिठाकर पूछताछ की जाती है, लेकिन संसदीय समितियों में ऐसी परंपरा नहीं रही है, ये कहना था उन जानकारों का। इसलिए इसकी इस बात की संभावना कम है कि जो महुआ मोइत्रा की मांग है उसको कमेटी मानेगी, क्योंकि न तो इस तरह की परिपाटी रही है, न तो इस तरह के नियम रहे हैं। हालांकि Mahua Moitra from day one, पहले दिन से इस तरह की मांग करती रही थी कि Darshan Hiranandani को भी बुलाया जाए, वो उनसे सवाल पूछना चाहती हैं। और अब उसमें उन्होंने jai anant dehadrai का भी नाम जोड़ा है कि इन दोनों को बुलाया जाए और उनसे वो सवाल पूछना चाहती हैं। लेकिन चूंकि ऐसी परिपाटी नहीं रही है, न तो ऐसा कोई नियम है, तो इस बात की संभावना कम है कि दोनों को बुलाया जाएगा और महुआ मोइत्रा को ये मौका दिया जाएगा।
एक तीसरी बात यह है Prashant की जो बात mahua moitra की ओर से कही गई कि darshan hiranandani को भी समिति के सामने बुलाया जाए, जबकि समिति को जो हमें जानकारी मिली है सूत्रों के मुताबिक कि विदेश मंत्रालय की ओर से यह कहा गया है, इन्फॉर्म किया गया कि darshan hiranandani ने अपना जो हलफनामा था उसको वेरीफाई कराया है, नोटराइज कराया है दूतावास में दुबई में। तो एक तरह से इस बात पर पुष्टि हो गई कि वो जो हलफनामा आया है वो उन्हीं का है और इसकी पुष्टि विदेश मंत्रालय की ओर से कर दी गई है। तो इसके बावजूद भी क्या mahua moitra की मांग पर विचार किया जाएगा?
नहीं, देखिए, बिल्कुल आपने ठीक कहा। जो पिछली बार पिछली मीटिंग के बाद जो पत्र लिखा गया था विदेश मंत्रालय को, गृह मंत्रालय और IT मंत्रालय के अलावा, मंत्रालय के अलावा, उसका मकसद ही ये था कि औपचारिक तौर पे विदेश मंत्रालय का वर्जन इस पे लिया जाए कि जो हलफनामा उन्होंने दुबई के कॉन्सुलेट में जमा किया है वो फेक तो नहीं है, वो रियल है, वो उन्होंने ही जमा करवाया है। जो होता है एक, जो एक प्रक्रिया होती है कि इसको औपचारिक तौर पर विदेश मंत्रालय से पूछ लिया जाए कि ये सही है हलफनामा और जो आया है उनके पास वो बिल्कुल फेक नहीं है, वो असल है, इसलिए उनको पत्र लिखा गया था और उनसे, उनकी तरफ से ये बताया गया है कि ये रियल हलफनामा है, darshan hiranandani ने खुद जमा किया। तो ऐसे में कमेटी के सूत्रों का पिछली बार भी ये कहना था कि darshan hiranandani को बुलाने की ज़रूरत तब पड़ती जब उनका ये हलफनामा नहीं आया रहता। अब जबकि विदेश मंत्रालय ने भी पुष्टि कर दी है कि उनका हलफनामा सही है, तो ऐसे में पिछली बार की बैठक के बाद तो कम से कम मैं कह सकता हूँ कि कमेटी के सदस्यों की ये रुचि नहीं थी, खासकर जो सचिवालय है कि उनको बुलाया जाए। लेकिन जैसा मैंने कहा, इस पर फाइनल कॉल आज की मीटिंग के बाद लिया जाएगा, क्योंकि आप एकदम तय मानिए कि mahua moitra फिर से ये अपनी मांग कमेटी के सामने आज फिर से रखेंगी। तो इस पर फाइनल कॉल मेरी जानकारी के मुताबिक आज की बैठक के बाद लिया जाएगा, लेकिन इसकी संभावना मुझे अभी कम नज़र आती है कि उनको बुलाया जाएगा।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका Prashant इस तमाम जानकारी के लिए।